australia के बाद अब bangladesh ने भी कह दिया भारत जीतेगा world cup, तो क्या फिक्स है मैच? बारिश afghanistan को ले डूबी, टीम इंडिया पर भी मुसीबत, सेमीफाइनल से पहले अग्नि परीक्षा। england australia की वापसी से दिलचस्प हुआ मुकाबला, ये 8 टीमें हो सकती हैं world cup से बाहर। कोई कप्तान मैच से पहले ही कह दे कि हम तो हारने के लिए खेल रहे हैं, तो इसका क्या मतलब समझेंगे? या तो वो खुद को कमजोर समझ रहे हैं या मैच फिक्स है। ऐसे कई सवाल सोशल मीडिया में अभी से तैरने लगे हैं। भारत पर अफ्रीका की जीत के बाद भी ऐसे ही सवाल उठे थे कि क्या pakistan को बाहर करने के चक्कर में भारत जानबूझकर हार गया। अब बांग्लादेश के कप्तान shakib al hasan ने कुछ ऐसा कहा कि वो अपने ही देश में निशाने पर आ गए। टीम इंडिया तो इससे खुश है कि चलो आसानी से सेमीफाइनल का रास्ता मिल जाएगा, लेकिन सवाल कई हैं। पहले उनका बयान सुनिए, फिर आपको बताते हैं कि कौन सी 8 टीमें world cup से बाहर हो सकती हैं, क्योंकि सुपर 12 की दोनों ग्रुपों की स्थिति लगभग साफ हो चुकी है। shakib al hasan ने कहा है, भारत पसंदीदा है, वे यहाँ विश्व कप जीतने के लिए हैं। उनके पास हर खिलाड़ी मैच विनर है। सूर्य कुमार की बैटिंग और अर्शदीप की बॉलिंग शानदार है। अगर हम उन्हें हराते हैं तो ये उनके लिए अपसेट होगा और हमें उनके खिलाफ बड़ा उलटफेर करने की कोशिश करेंगे। हम मैच में पसंदीदा के रूप में खेलने नहीं जा रहे हैं। इस बयान से साफ लगता है कि एडिलेड के मैदान में उतरने से पहले ही bangladesh के खिलाड़ी डरे हुए हैं। हालांकि एक संभावना ये भी है कि एडिलेड का मैच बारिश की वजह से धुल सकता है। ऐसे में टीम इंडिया के लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। उसको जिम्बाब्वे से होने वाला 6 नंबर का मैच फिर से हर हाल में सेमीफाइनल में एंट्री के लिए जीतना होगा, क्योंकि pakistan भारत की ओर देख रहा है। अगर भारत bangladesh से हारा, जिम्बाब्वे से जीता तो नेट रन रेट खराब हो सकता है और pakistan उसे टक्कर दे सकता है। सभी टीमों के 2 मैच बाकी हैं, लेकिन ज्यादा संभावना इस बात की है कि साउथ अफ्रीका और भारत सेमीफाइनल की रेस में पहुंचे। Zimbabwe, Bangladesh, Pakistan, Netherland, Australia, Sri Lanka, Ireland और afghanistan बाहर हो जाएगी। बाकी की 4 टीमें सेमीफाइनल में पहुंच सकती हैं। पहला सेमीफाइनल 9 नवंबर को सिडनी में और दूसरा 10 नवंबर को एडिलेड में खेला जाएगा। फिर फाइनल मुकाबला 13 नवंबर को होगा, जिसका इंतजार सबको बेसब्री से है।